यह श्रृंखला सर्व आत्माओं के पिता परमात्मा शिव के द्वारा उच्चारित महावाक्यों के संकलन पर आधारित है।
Omshanti. अमूल्य रत्न में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। वेस्ट और नेगेटिव थॉट्स आज की दुनिया की एक ज्वलंत समस्या है और देखा गया है कि अधिकतर तन और मन के रोगों का कारण भी ये नेगेटिव और वेस्ट थॉट्स ही हैं। और जब हम परमात्मा को याद करने लगते हैं, स्वयं को सशक्त बनाने का अभ्यास करते हैं, तो भी देखा गया है कि ये नेगेटिव थॉट्स बीच में आ जाते हैं। परम पिता परमात्मा जो न केवल हमें परंतु हमारे मन के भावों को भी जानते हैं, वो इस समस्या का भी समाधान हम सभी को बताते हैं। आज हम इन्हीं नेगेटिव थॉट्स पर कैसे विजय प्राप्त करें, इसी बारे में बहुत ही विस्तार पूर्वक चर्चा करेंगे परम पिता परमात्मा के महावाक्यों द्वारा। और इसके लिए हमेशा की तरह हमारे मध्य हैं प्रजापिता Brahmakumaris ईश्वरीय विश्वविद्यालय के वरिष्ठ राजयोगी शिक्षक आदरणीय राजू भाई साहब। भाई साहब, आपका आज के एपिसोड में बहुत बहुत स्वागत है। भाई साहब, हम पिछले एपिसोड में बातचीत कर रहे थे 26 जनवरी 1970 के महावाक्यों के बारे में, और जिसका टॉपिक था याद के यात्रा की संपूर्ण स्टेज। यदि महावाक्यों में हम आगे बढ़ते हैं तो परमात्मा हमें कहते हैं कि कहाँ भी जाना होता है तो अपना यादगार छोड़ना होता है, स्नेह और सहयोग का यादगार छोड़ना है। जितना एक दो के स्नेही सहयोगी बनते हैं, उतना ही माया के विघ्न हटाने में सहयोग मिलता है। सहयोग देना अर्थात सहयोग लेना, परिवार में आत्मिक स्नेह देना है और माया पर विजय पाने का सहयोग लेना है। इस संगम समय पर ही अनेक जन्मों का संबंध जोड़ना है। स्नेह है संबंध जोड़ने का साधन। पर सब आजकल परिवारों में स्नेह और सहयोग दोनों ही कम होते जा रहे हैं। दो लोग भी इकट्ठे नहीं रह पाते हैं। ऐसे में परमात्मा चाहते हैं कि संपूर्ण सृष्टि एक परिवार के रूप में रहे और हम एक दूसरे के साथ आत्मिक स्नेह और सहयोग की भावना से रहें। तो ये ईश्वरीय ज्ञान कैसे ये सहयोग और स्नेह जागृत करता है?
जब हम परमात्मा पिता के साथ सच्चा स्नेह करते हैं तो उस पिता के ही सब बच्चे हैं, एक परिवार है।
जी।
और परिवार में हर एक की विशेषता अगर हम देखते हैं तो विशेषता देखने से स्नेह बढ़ता है।
जहाँ पर कमी और कमजोरियाँ नोट होती हैं, बार बार किसी की बुराई हम सुनते या देखते हैं तो स्नेह का धागा टूट जाता है। इसलिए परिवार में आवश्यक है कि हर आत्मा विशेष आत्मा है, उस भावना से हम एक दूसरे के संबंध में आएँ, उसकी विशेषताओं को देखें और विशेषताओं को सेवा में लगाएं तो स्नेह बढ़ता जाएगा।
हम्म।
और जब स्नेह बढ़ेगा आपस में तो हमारा संबंध भी ठीक रहेगा और संबंध ठीक है तो हम एक दूसरे को सहयोग देंगे। जो हमारे आगे विघ्न आ रहे हैं माया के, हम अपनी शक्ति से अगर उनको नहीं हटा सकते हैं और परिवार हमारा अच्छा स्नेही है, सहयोगी है, तो उसका सहयोग भी मिलता है, उसकी शुभ भावनाएं भी उस माया के विघ्न को हटाने में मदद करती हैं।
हम्म।
जैसे आज की बात मैं आपको सुनाता हूँ। आज सवेरे सवेरे मैं दादी जी से मिलने गया तो दादी जी को हमेशा जो भी हम पत्र लिखते हैं, कार्य करते हैं, वो बताते हैं, पढ़ाते हैं। लेकिन कुछ दिन से दादी जी का स्वास्थ्य ठीक नहीं है, तो भी मैंने पत्र भेजा कि दादी जी आप पढ़ के पास करें तो मैं इसको भेजूं। तो जब मैं उनके पास गया तो कहने लगी मैंने पढ़ा लेकिन मैं पूरा नहीं पढ़ पाई और तुमको तो बहुत दुआएं हैं, तुमको तो सबका स्नेह मिल रहा है, इसलिए कार्य गलत नहीं होगा, आप सबको भेज दो। बहुत स्नेह से जैसे एक दुआ देती आत्मा। सहयोग ये भी मैं समझता हूँ उनका सहयोग है कि भले बीमार हैं, कुछ तबीयत ठीक नहीं है, लेकिन फिर भी उस स्नेह से बोला कि तुम जो लिखते हो करते हो ठीक होता है, इसलिए सबकी दुआएं हैं और जो लिखा है बहुत अच्छा है।
हम्म।
तो कहने का मतलब है कि अगर हमारा आपस में स्नेह है और आत्माएं एक दूसरे की विशेषता को देखती हैं, जानती हैं, तो उनका सहयोग मिलता रहता है।
हम्म।
कोई भी कार्य में विघ्न नहीं आता, रुकावट नहीं आती। अगर वो हम पास नहीं कराते और हम भेज देते तो हमारे अंदर संकल्प रह जाता कि दादी जी से हमने स्वीकृति नहीं ली और अपने आप भेज दिया। तो एक फर्ज भी बनता है परिवार में एक दूसरे को रिस्पेक्ट देना, और जब हम रिस्पेक्ट देते हैं एक दूसरे को तो एक दूसरे का स्नेह मिलता, और जहाँ स्नेह है वहाँ ही सहयोग है।
हम्म।
तो लौकिक में भी अगर हम दूसरे एक दूसरे को रिस्पेक्ट देते हैं तो स्नेह के पात्र बन जाते हैं।
हम्म।
कमी कारण यही हुआ है कि हमारा रिस्पेक्ट कम होता जा रहा है परिवारों के बीच में। एक दूसरे की विशेषताओं पर ध्यान नहीं जाता, एक दूसरे की कमी कमजोरियों का वर्णन चिंतन करते, और उसके आधार से जब हम एक दूसरे को रिस्पेक्ट नहीं दे पाते तो दूरियां बढ़ जाती हैं।
उन दूरियों को समाप्त करने के लिए जरूरी है आत्मिक स्नेह।
हम्म।
आत्मा के अंदर विशेषताएं बहुत हैं, लेकिन हम उन विशेषताओं को न देख करके उनकी साधारणता को, उनकी कमी कमजोरियों को नोट कर देते तो उससे स्नेह कम हो जाता है।
हम्म, वैसे अब एक तरफ तो परमात्मा कहते हैं कि स्नेह जोड़ना है, और फिर परमात्मा ये भी चाहते हैं कि ईश्वरीय स्नेह तब जुड़ सकता है जब अनेक के साथ स्नेह समाप्त हो जाता है। तो अब अनेक स्नेह समाप्त कर एक से स्नेह जोड़ना है। वह अनेक स्नेह भी परेशान करने वाले हैं और यह एक स्नेह सदैव के लिए परिपक्व बनाने वाला है। अनेक तरफ से तोड़ना और एक तरफ जोड़ना।
यहाँ पर परमात्मा दैहिक स्नेह की बात कर रहे हैं।
जी।
जो दैहिक स्नेह हम सबका जुड़ा हुआ है संबंध के आधार से, जिसके साथ संबंध है, लौकिकता है।
हम्म। जी।
आज जातिवाद के कारण हमारे जाति का है, उसके आधार से स्नेह है, हमारे कुल का है, हमारी जाति का है, हमारे धर्म का है। तो इस आधार से जो हमने संबंध बनाए हैं, स्नेह जुटा है, इस संबंध से हमें बुद्धि तोड़ना है। हम आत्मा के नाते से एक परिवार के हैं, आत्मिक स्नेह रखना है, लेकिन दैहिक स्नेह में जो हम फंस गए थे, जब तक हम उसको नहीं तोड़ेंगे तब तक हमारा परमात्मा से अटूट स्नेह नहीं बन सकता।
हम्म।
तो परमात्मा चाहते हैं बच्चे आत्मिक स्नेह रख करके, आपस में आत्मिक स्नेह की छुट्टी है, लेकिन जो दैहिक संबंध के आधार से स्नेह जुटा हुआ है, जब तक वहाँ पर बुद्धि लगी है तब तक परमात्मा से नहीं जुड़ सकती।
हम्म, हम्म, हम्म। जी। जी।
इसलिए परमात्मा से हमारी बुद्धि जुट जाए, उसके लिए हमें इन सबसे तोड़ना पड़ेगा। दैहिक आकर्षण से, दैहिक संबंधों से जो हमारा स्नेह हो गया, जब वो टूटेगा तब परमात्मा से हमारा जुट सकता है।
हम्म। आगे चलकर परमात्मा कहते हैं कि ऐसी स्थिति बनानी है जो संकल्प में भी माया से हार ना हो। इसको कहा जाता है तीव्र पुरुषार्थी। विशुद्ध संकल्पों में पहले से ही मन को बिजी रखेंगे तो और संकल्प नहीं आएंगे। पूरा भरा हुआ होगा तो एक बूंद भी जास्ती पड़ नहीं सकती, नहीं तो बह जाएगा। तो यही संकल्प मन में रहे, जो व्यर्थ संकल्प आने का स्थान ही ना हो। तो सब आजकल बहुत बड़ी समस्या है ये कि व्यर्थ और नेगेटिव थॉट्स बहुत जल्दी और बहुत स्पीड से आते हैं।
तीव्र पुरुषार्थी की जो परिभाषा परमात्मा हम सबको सुना रहे हैं, वो यही है कि हम अपने मन को श्रेष्ठ चिंतन में बिजी रखें, और उसकी कई विधियां परमात्मा ने हमें सिखाई हैं।
जी।
अच्छा अच्छा साहित्य हमारे पास है, बाबा के ज्ञान रतन हैं, इतने बाबा के महावाक्य हम सबके साथ हैं, बहुत अच्छा हमारा साहित्य बना हुआ है।
हम्म।
अगर हम उसको अध्ययन करते हैं, उसको पढ़ते रहते हैं बीच बीच में, तो मन बिजी रहता है।
हम्म।
जब समय मिले तो इधर उधर की बातों में समय न दे करके हम ऐसे श्रेष्ठ चिंतन के लिए अच्छा अध्ययन करें, स्वाध्याय करें, अपने आप को पढ़ाएं, कुछ लिखने की आदत डालें। मन को अगर हम अच्छे श्रेष्ठ चिंतन में बिजी कर देंगे तो कोई दूसरी बातें आएंगी तो उनको आने का उसमें चांस नहीं मिलेगा।
हम्म।
तो परमात्मा कह रहे हैं अगर मन हमारा अच्छे विचारों से भरा हुआ है, जैसे अगर कोई पात्र, कोई बर्तन फुल भरा हुआ है तो उसमें हम कुछ भी डालेंगे तो बाहर चला जाएगा, तो व्यर्थ आने की गुंजाइश ही नहीं रहेगी, क्योंकि हमारे पास बहुत अच्छा श्रेष्ठ चिंतन का खजाना है।
हम्म। बिल्कुल।
तो जितने महावाक्य हम सुन रहे हैं सवेरे से रात तक, सुने, पढ़ें, लिखें, दूसरों को अच्छी अच्छी बातें सुनाएं, तो इसमें मन को बिजी कर दें।
हम्म।
यही तीव्र पुरुषार्थ है। तीव्र पुरुषार्थी आत्माएं, क्योंकि मन को फ्री रखना माना ही व्यर्थ के ख्यालात आना। एक कहावत है, खाली घर शैतान का डेरा।
हम्म। जी।
जो खाली घर रहते हैं ना, बहुत समय कोई नहीं रहता है, तो कहते हैं यहाँ पर भूत प्रेत रहने लगते हैं।
बिल्कुल।
तो अगर ये मन भी हमारा खाली रहता है, अच्छे अच्छे चिंतन में हम इसको बिजी नहीं करते, तो ये व्यर्थ संकल्प रूपी भूत इसके अंदर प्रवेश कर जाते हैं।
हाँ जी। हम्म। हम्म।
इसलिए परमात्मा हम सबको ये बहुत अच्छी विधि बताते हैं कि मन को अच्छे अच्छे विचारों से भर लो, सवेरे से लेकर के आँख खुलते ही पहले बाबा से मीठी मीठी रूह रिहान करो, अपने आप से बातें करो, अपने भाग्य का चिंतन करो, फिर ऐसे बाबा के महावाक्य पढ़ो, सुनो, लिखो, उसकी आदत डालो, तो मन इसमें बिजी रहेगा।
हम्म।
और जब इसमें बिजी है, कोई बातें आएंगी इधर उधर की सुनेंगे, उन पर ध्यान ही नहीं जाएगा।
परमात्मा कहते हैं कि मंथन करने के लिए बहुत खजाना है, इसमें मन को बिजी रखना है। तो पुरुषार्थ की जो भी कमियां हैं उसमें बीती को बीती समझ, आगे हर सेकंड में उन्नति को लाते जाओ तो समय के समान तेज चल सकते हो। समय तो रचना है, रचना में यह गुण है तो रचयिता में भी होना चाहिए। ड्रामा क्रिएशन है तो क्रिएटर के बच्चे आप होना।
बहुत अच्छी बात है, क्योंकि आजकल की सबसे बड़ी समस्या जो है वो है पास्ट का चिंतन, जो बीत गई बातें।
जी। हम्म।
समय बीत जाता है, समय फिर उस बात को रिवाइज नहीं करता।
हम्म।
कोई बात बीत गई, फुल स्टॉप। ड्रामा के अंदर क्रिएशन है हमारी, उसके अंदर ये विशेषता है कि जो आज बात हुई वो दोबारा रिपीट नहीं होगी।
लेकिन आत्माएं जो बातें हो जाती हैं उनको बार बार रिवाइज करती रहती हैं।
बिल्कुल।
एक दूसरे के आगे जाएंगे, हमारे साथ इसने ऐसा किया, उसने ऐसा बोला, वो पास्ट को भुला नहीं पाती और पास्ट भुला नहीं पाती इसलिए mind डिस्टर्ब रहता है। तो परमात्मा हम सबको कहते हैं बच्चे जो बीत गया, जब समय के अनुसार वो बीती बात फिर रिवाइज नहीं हो रही है तो मन के अंदर उन बीती बातों का आप चिंतन क्यों करते हो?
हम्म।
ये आपके मार्ग में रुकावट है।
हम्म।
इसलिए कहते हैं बीती को चितवो नहीं, आगे की रखो ना आस।
हम्म।
आगे की आस भी नहीं रखनी है और बीती का चिंतन भी नहीं करना, नहीं दोनों बातें बहुत डिस्टर्ब करती हैं।
हम्म।
अच्छे से अच्छे चिंतन में रहो, वर्तमान को अच्छा बनाओ, भविष्य अच्छा हो जाएगा और जो बीत गई उसको कहो फुल स्टॉप, विदाई।
फिर भी भाई साहब कई बार जो चीज़ें बीत चुकी हैं वो किसी न किसी रूप में सामने आती हैं। कोई व्यक्ति जिसने कुछ गलत किया है वो फिर दोबारा आपके जीवन में आता है।
कई बार ऐसा होता है कि जिसके साथ कोई घटना घटी वो अपने को बदल लेता है। मान लो कोई आपसे मेरी बात पाँच सात दिन पहले हुई थी और आपने रियलाइज़ किया और अंदर अंदर आपने परिवर्तन कर लिया कि हम इस बात को फिर नहीं आने देंगे सामने, लेकिन हमारे मन में वो चलता रहा।
हम्म। हम्म।
फिर आप सामने आएंगे तो आपके प्रति वही संकल्प आ जाएंगे।
हम्म।
वास्तव में जो बीत गई उसी समय उसको स्टॉप कर देना चाहिए कि आगे तो चेंज हो सकता है। कोई भी व्यक्ति अपने आप को पुरुषार्थ करके चेंज कर सकता है। मैं अपने अंदर ऐसी नेगेटिव भावनाएं न भर लूँ किसी के लिए। ये ज्ञान कहता है, यही समझ कहती है कि हर आत्मा रियलाइज करती है, अपने आप को परिवर्तन करती है और वो भूल सकती है, लेकिन मैं अपने आप को भुलाने का प्रयास करूं।
फिर भी भाई साहब किसी से अगर कुछ गलती होती है और हमें उसका नेचर अब पता चल गया है तो एक अनुभव भी तो बन जाता है वो, तो इंसान सचेत रहता है।
सचेत रहना अलग बात है, लेकिन एक दृष्टिकोण बना लेना कि ये व्यक्ति है ही गलत, तो उससे हमारा स्नेह नहीं बन सकता है।
हम्म, हम्म। हम्म।
दृष्टिकोण न बनाया जाए, बाकी हमारे को ध्यान रहे कि इसके कुछ ऐसे संस्कार हैं, बोलने की आदत है, कहने की आदत है, कटाक्ष करने की आदत है, उस आदत के अनुसार हम अपने आप को एडजस्ट करके चलें।
हम्म।
बाकी ऐसा नहीं है कि वो व्यक्ति है ही खराब।
हम्म।
अगर हम दृष्टिकोण बना लेंगे तो हमारे संबंध में कभी मधुरता नहीं आएगी, समीपता नहीं आएगी।
कमज़ोरियों को बार-बार रिपीट क्यों करते हो? अगर ये कमज़ोरियां रिपीट होती हैं तो पुरुषार्थ तेज़ नहीं होगा। इसलिए जो बीता सो बीता, कमज़ोरी की बीती हुई बातें फिर संकल्प में भी नहीं आनी चाहिए। अगर संकल्प चलते हैं तो वाणी और कर्म में भी आ जाते हैं। संकल्प में ही खत्म कर देंगे तो वाणी कर्म में नहीं आएंगे। फिर मन, वाणी, कर्म तीनों शक्तिशाली हो जाएंगे। फिर समय पुरुषार्थ से तेज नहीं जाएगा।
बहुत अच्छी विधि बता दी।
हाँ जी,
इसी विधि को अपना करके चलना है। मान लो कोई ऐसी बातें हुई हैं, बीत गई हैं, तो उनको हम जैसे बुराई को या कोई खराब चीज़ होती है तो उसको हम फ़ौरन हटा देते हैं, नहीं तो सोचते हैं इसमें कीड़े हो जाएंगे, बदबू फैल जाएगी।
बिल्कुल।
तो ऐसे अगर कोई बुरी चीज़ है, मान लो कोई बुराई हुई है, कोई गलती हुई है, और उसको ही हम सोचते रहते हैं, सोचते रहते हैं, जैसे हमने उसको अपने साथ बांध लिया, फिर उसमें ज़रूर गंदगी होगी, कीड़े पड़ेंगे, अंदर अंदर गलत विचार चलेंगे।
हम्म। हम्म।
इसलिए परमात्मा हमको कहते हैं कोई भी बुरी चीज़ जैसे फेंक दी जाती, ऐसे ही मान लो कोई सामने व्यक्ति आया, आपके संकल्प में कोई बात आई, तो संकल्प में ही उसको समाप्त कर दिया जाए ज्ञान से।
हम्म। हम्म।
ज्ञानी आत्मा उसको संकल्प से समाप्त कर सकती है, कोई बात नहीं, उस समय की बात थी ना, बहुत समय हो गया, अब मैं उसको क्यों सोचूं।
हम्म।
अगर अंदर अंदर बात करके ज्ञान से उसको कट कर दिया तो उसका बोल ठीक हो जाएगा, उसके कर्म ठीक हो जाएंगे, मन वाणी कर्म तीनों शक्तिशाली बन जाएंगे अगर बीज अच्छा है तो।
हम्म। हम्म।
संकल्प बीज है, इसलिए संकल्प में अगर आ भी जाता है, आएगा, मान लो कोई कुछ आपके साथ हुआ है, कोई ने गलत किया है, सामने आएगा तो संकल्प तक आएगा।
हम्म।
अब उसको ज्ञान से चेंज करें। उस समय हुई थी ना बात, अभी तो बदल गया ना, अभी मैं अपना दृष्टिकोण इसके प्रति ऐसा क्यों रखूं।
हम्म।
ऐसे विचार पॉजिटिव रख, रख करके फिर संबंध संपर्क में आए तो बोल भी अच्छे हो जाएंगे, कर्म भी अच्छे हो जाएंगे, मन फिर अपने आप अच्छा हो जाएगा जब दोबारा व्यवहार में आएंगे।
हम्म। हम्म। हम्म।
कई लोग दृष्टिकोण ही ऐसा बना लेते हैं, सामने आते ही वही विचार चलने लगते हैं, ये ऐसा है, ये ऐसा है, ये ऐसा।
मेजॉरिटी वैसा वैसे ही होता है, सभी के साथ होता है उनके।
हाँ, लेकिन अगर एक बार हमने अपने संकल्पों को रोक करके फिर से व्यवहार अच्छा किया तो हो सकता है बदल जाए,
हम्म।
बदल सकता है। और कई बार हम लोगों ने अनुभव किया है, कोई हमारे प्रति गलत सोच लेता है कि ऐसे व्यक्ति हैं, ये ठीक जवाब नहीं देते हैं, बात ठीक नहीं करते, लेकिन फिर दोबारा जब आते हैं उनको स्नेह मिलता है, उनको सम्मान मिलता है, तो उनको लगता है कि उस समय कोई कारण होगा इसलिए ऐसा हुआ।
आगे चलकर परमात्मा कहते हैं कि एक परमात्मा दूसरा न कोई, जब ऐसी अवस्था हो जाएगी फिर यह बंधन आदि सभी खत्म हो जाएंगे। जितना अटूट स्नेह होगा उतना ही अटूट सहयोग मिलेगा। सहयोग नहीं मिलता, इसका कारण स्नेह में कमी है। अटूट स्नेह रख करके अटूट सहयोग को प्राप्त करना है।
यही बात है कि एक से अगर अटूट जुट गया तो परमात्मा बीज है, बीज को हमने अपना बना लिया, उसको हमने स्नेह किया, तो पूरा वृक्ष अपना हो जाएगा। भक्ति मार्ग के अंदर भी आज जितने हमारे नौधा भक्त हुए हैं, अच्छे भक्त हुए हैं, उन्होंने एक परमात्मा से प्यार प्यार किया तो आज सारी दुनिया उनको प्यार कर रही है, सबका सम्मान उनको मिल रहा है। बहुत ऊंची नज़र से देखते हैं। भक्त शिरोमणि के नाम से हमारे मीरा का, नारद का भक्त शिरोमणि के नाम से गायन है। तो उन्होंने भगवान को ही सब कुछ बनाया, एक से संबंध जोड़ा, एक से पूरा स्नेह रखा, तो पूरे समाज का, पूरे परिवार का बाद में उनको स्नेह मिला।
हम्म। जी।
तो परमात्मा हम सबको कहते हैं अगर एक से अटूट प्यार है, एक से अच्छा संबंध है, तो पूरा परिवार जो उनकी रचना है उसका भी सहयोग मिल जाए।
और अगर सहयोग नहीं मिल रहा है, इसका मतलब कहीं ना कहीं हमारे स्नेह में कमी है।
परमात्मा से हमारे स्नेह की कमी है।
जी जी जी। क्या आपको यह स्मृति आती है कि हम ही कल्प पहले थे, अभी भी फिर से हम ही निमित्त बनेंगे? जिसको ये नशा रहता है उनके चेहरे में खुशी और ज्योति रूप देखने में आता है। उनके चेहरे में अलौकिक अव्यक्ति चमक रहती है। उनके नैनों से, मुख से सदैव खुशी ही खुशी देखेंगे। देखने वाला भी अपना दुख भूल जाए। तुम्हारे चेहरे से भी सर्विस हो, न बोलते हुए आपका मुख सर्विस करे।
जब ये नेचुरल स्मृति रहती है कि हम कल्प पहले वाली श्रेष्ठ आत्माएं हैं, क्योंकि परमात्मा ने सृष्टि चक्र का जो ज्ञान दिया, ये हूबहू रिपीटिशन का ज्ञान दिया। सतयुग, त्रेता युग, द्वापर युग, कलयुग, और फिर से सृष्टि चक्र रिपीट होता है तो कलयुग के बाद सतयुग आता है।
जी।
ये पाँच हजार वर्ष के बाद जैसे घड़ी के अंदर सुई जो चलती है वो बारह से स्टार्ट होती और फिर से बारह बजता और फिर से एक आता है।
बिल्कुल।
ऐसे ही परमात्मा भी हम सबको स्मृति दिलाते हैं कि तुम कल्प कल्प आज से पाँच हजार वर्ष पहले इसी रूप में इसी तरह से मुझे मिले थे और अब फिर से मिले हो।
हम्म।
अब ये जब स्मृति आती है तो खुशी आ जाती है कि जो बिछुड़ा हुआ बाप परमात्मा हम सबसे बिछुड़ गए, पाँच हजार साल हो गए, अब मुझे फिर से मिले हैं।
हम्म।
तो चेहरे पर वो खुशी झलकने लगती है। और जब ज्ञान स्मृति में आता है कि मैं आत्मा ज्योति स्वरूप हूँ और मेरा पिता वो ज्योति परमात्मा है, तो वो ज्योति का साक्षात्कार और चेहरे की खुशी दोनों से सेवा होती है। जैसे आजकल भी हमेशा चेहरे को ठीक रखने के लिए प्रयास करते हैं, चेहरा सुंदर हो, चेहरा के हाव भाव ठीक हो, तो परमात्मा हमारे स्थूल चेहरे की बात यहाँ नहीं कर रहे हैं।
हम्म।
हमारी आंतरिक स्थिति जो है वो उसका दर्पण चेहरा है।
जी।
मान लो मेरे अंदर कोई बहुत व्यर्थ बातें चल रही हैं,
हम्म।
जो आएगा सामने तो उसको भले चेहरा कैसा भी हो, लेकिन उसके वाइब्रेशन से उसकी अंतर की, अंदर की बातों का पता चल जाएगा।
हम्म।
इसलिए अंदर की स्थिति अगर हमारी अच्छी है, बहुत अच्छे खुशी के नशे के संकल्प चल रहे हैं, तो ये जो चेहरा है वो अनेक आत्माओं के दुख हर लेगा।
हम्म। हम्म।
उनको लगेगा कि इनसे हमको बहुत कुछ अच्छी प्राप्ति हो रही है। तो परमात्मा हम सबके इस रूहानी चेहरे को, आंतरिक चेहरे को इस चेहरे से दिखाना चाहते।
हम्म। और इसीलिए परमात्मा भाई साहब कहते हैं कि सर्वशक्तिवान बाप के बच्चे हैं, फिर शक्ति ना आए, ये कैसे हो सकता है? ज़रूर बुद्धि की तार में कमी है। तार को जोड़ने के लिए जो युक्तियाँ मिलती हैं उसे अभ्यास में लाओ। सब इसी तरह से यदि हम परमात्मा के साथ लगातार योग करते रहें तो सच में हमारे अंदर जो भी व्यर्थ और नेगेटिविटी है वो ख़त्म हो सकती है। तो सब आज के लिए इतना ही और आपका बहुत बहुत धन्यवाद। दर्शकों, आज के एपिसोड में हमने स्नेह और सहयोग के महत्व को समझा। यदि एक पिता परमात्मा के साथ हमारा अटूट स्नेह है तो हमें स्वतः ही सभी का सहयोग मिल जाता है। साथ ही यदि हम अपने मन को व्यर्थ और नेगेटिविटी से सदा बचाना चाहते हैं तो अपने मन को सदा ही पॉजिटिव थॉट्स में बिजी रखें। सदा ही ईश्वरीय ज्ञान का मनन, चिंतन, मंथन करते रहें। बीती हुई बातों को बार-बार चिंतन में ना लेकर आएं। सदा वर्तमान में जिएं और अपने जीवन को आगे श्रेष्ठ बनाते चलें। पर दर्शकों, आज के एपिसोड में इतना ही। अगले एपिसोड में इन्हीं महावाक्यों को हम और आगे बढ़ाएंगे। तब तक के लिए आप सभी से लेते हैं हम विदा। Omshanti.
मुख्य सार, ईश्वरीय स्नेह और सहयोग। जितना स्नेही सहयोगी बनते हैं उतना माया के विघ्न हटाने में सहयोग मिलता है। ईश्वरीय स्नेह तब जुड़ता है जब अनेक के साथ स्नेह समाप्त होता है। अटूट स्नेह से अटूट सहयोग प्राप्त होता है।